नमस्कार दोस्तों, आपका हार्दिक स्वागत है आपके अपने YouTube channel exam target academy पर। तो दोस्तों, आज फिर हम आपके लिए प्राचीन भारत का इतिहास के क्वेश्चन सीरीज हम लेकर आए हैं, एमसीक्यू बेस्ड, जो कि मॉक मॉक टेस्ट सीरीज हमारी चल रही है। तो दो सीरीज, तीन सीरीज हम पहले ही डाल चुके हैं, आज हमारी तीसरी सीरीज है। तो स्टार्ट करते हैं। क्वेश्चन नंबर 101, मध्य प्रदेश स्थित प्रसिद्ध सांची स्तूप का निर्माण किसने कराया था? Option A Bimbisara, option B Bindusara, option C Brihadratha, option C Ashoka. तो दोस्तों इसका सही आंसर है ऑप्शन डी यानी अशोक। क्वेश्चन नंबर 102, निम्नलिखित गुहा चित्रों में सबसे पुराने चित्र कौन से हैं? भीमबेटका, एलोरा, अजंता या चित्र चित्रवासल। तो दोस्तों इसका राइट आंसर है ऑप्शन ए यानी भीमबेटका। क्वेश्चन नंबर एक सौ थ्री, एक सौ तीन, हड़प्पन लोगों को किसकी जानकारी नहीं थी? ऑप्शन ए कुम्हारों का चाक, ऑप्शन बी आग, ऑप्शन सी लोहा, ऑप्शन डी गेहूं। तो दोस्तों इसका सही आंसर है ऑप्शन सी यानी उनको लोहे की जानकारी नहीं थी। क्वेश्चन नंबर 104, श्रवणबेलगोला में भगवान बाहुबली की मूर्ति किसके शासनकाल में बनाई गई थी? Option A Chalukya, option B Chola, option C Ganga या ऑप्शन डी राष्ट्रकूट। तो दोस्तों इसका राइट आंसर है ऑप्शन डी यानी राष्ट्रकूट के शासनकाल में बनाई गई थी। क्वेश्चन नंबर 105, इनमें से किसे सही मिलाया गया है? गौतम बुद्ध घटना से की जीवनी से जुड़ा स्थान, भगवान का बुद्ध, बुद्ध का जन्म लुम्बिनी, बुद्ध का ज्ञानोदय बोधगया, या बुद्ध का पहला सीख सारनाथ, या बुद्ध का निधन कुशीनगर। तो दोस्तों गौतम बुद्ध की घटना के बारे में ये पॉइंट्स दे रखे हैं, इन पॉइंट्स का मिलान करना है। तो इसका सही आंसर है ऑप्शन ए यानी बुद्ध का जीवन जन्म जो है लुम्बिनी में हुआ था, बिल्कुल सही बात है। बुद्ध का ज्ञानोदय बोधगया, ये भी बिल्कुल सही बात है। बुद्ध का पहला सीख सारनाथ यानी उपदेश दिया था उन्होंने, ये भी बहुत अच्छी बहुत बढ़िया बात है, ये भी था। बुद्ध का निधन कुशीनगर में हुआ था, ये भी बिल्कुल सही बात है, इसलिए इसका option A is right answer.
क्वेश्चन नंबर 106, हड़प्पा कालीन सभ्यता का विशाल कठार कोठार यानी कोठार यानी किसी वस्तु को रखने की जगह अनाज संग्रह करने का स्थान कहाँ मिला था? Option A Mohenjodaro, option B Harappa, option C Ropar, option D Kalibangan. तो दोस्तों इसका राइट आंसर है मोहनजोदड़ो में क्या मिला था? विशाल कोठार मिला था। क्वेश्चन नंबर 107, बौद्ध साहित्य लिखा गया है। ऑप्शन ए प्राकृत में, ऑप्शन बी पाली में, ऑप्शन सी संस्कृत में, ऑप्शन डी तमिल में। तो दोस्तों इसका राइट आंसर है ऑप्शन बी पाली में। क्वेश्चन नंबर 108, मैं क्वेश्चन पढ़ने से पहले ये बता देता हूँ दोस्तों, इस सीरीज में हम दो क्वेश्चन छोड़ेंगे जिनका आंसर नहीं बताएंगे, अगली वीडियो में हम उसका आंसर बताएंगे और आप हमें कमेंट करके मोटिव करें और उन क्वेश्चंस का हमें आंसर ज़रूर भेजें। तो क्वेश्चन नंबर 8, बाणभट्ट किसके दरबार में रहते थे? पुलकेशिन द्वितीय यानी या सेकंड, हर्षवर्धन, समुद्रगुप्त, यशोवर्मन। तो दोस्तों इसका राइट आंसर है ऑप्शन बी यानी हर्षवर्धन के समय पे बाणभट्ट रहते थे, हर्षवर्धन के दरबार में रहते थे। क्वेश्चन नंबर 109, बौद्ध धर्म के तीन रत्नों में कौन शामिल नहीं था? बुद्ध, अहिंसा, धम्म या संघ। तो दोस्तों इसका राइट आंसर क्या होगा? अहिंसा उसमें शामिल नहीं था। क्वेश्चन नंबर 110, सिंधु घाटी में ऑप्शन यानी डेड डैश का कोई संकेत नहीं मिलता है। ऑप्शन ए गन्ना, ऑप्शन बी सरसों, ऑप्शन सी तिल, ऑप्शन डी जौ। तो दोस्तों ये पता होना चाहिए, इसका राइट आंसर है गन्ने का उन्हें वहाँ से कोई साक्ष्य नहीं मिलता है। क्वेश्चन नंबर 111, निम्नलिखित में से कौन जैनवाद के तीन रत्नों में शामिल नहीं है? सम्यक ज्ञान, सम्यक आचरण, सम्यक श्रद्धा और सम्यक मुक्ति यानी मुक्ति। तो जैन में तुम्हें पता थी तीन आचरण थे, सम्यक ज्ञान, आचरण, मुक्ति और श्रद्धा। इनमें से कौन सा नहीं है? ऑप्शन डी यानी उसमें मुक्ति शामिल नहीं थी। निम्नलिखित में से किस स्थान पर जैन तीर्थकर महावीर स्वामी महावीर की मृत्यु हुई थी? कुशीनगर में, वैशाली में, राजगृह में या पावापुरी में? तो दोस्तों इसका राइट आंसर है ऑप्शन डी यानी पावापुरी में उनकी मृत्यु हुई थी।
कौन सा प्राचीन भारतीय ग्रंथ दार्शनिक ग्रंथ माना जाता है? रामायण, महाभारत, उपनिषद या पुराण? तो दोस्तों इसका सही आंसर क्या है? उपनिषद। दोस्तों वीडियो अच्छी लगे तो चैनल को सब्सक्राइब करें और वीडियो को लाइक करें और हमें कमेंट भी करें और अपने दोस्तों में ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें। क्वेश्चन नंबर 114, हरिसेन दरबारी कवि था अशोक का, समुद्रगुप्त का, चंद्रगुप्त का या हर्षवर्धन का? तो किसका कवि था दरबारी? दरबारी कवि किसका था ये? समुद्रगुप्त का। हिंदू विधि को किसने सर्वप्रथम संहिताबद्ध किया था? ऑप्शन ए वेदव्यास ने, ऑप्शन बी पाणिनि ने, ऑप्शन सी बाणभट्ट ने, ऑप्शन डी मनु ने। तो दोस्तों इसका सही आंसर है मनु ने किया था। क्वेश्चन नंबर 116, हड़प्पा सभ्यता के अवशेष निम्नलिखित में से या निम्नलिखित स्थान में से कहाँ प्राप्त नहीं हुए थे? लोथल, कालीबंगा, नागार्जुन कोंडा या रोपड़? तो दोस्तों मैं बता दूं, लोथल आपके गुजरात में पड़ता है, कालीबंगा आपके राजस्थान में पड़ता है, रोपड़ आपके पंजाब में पड़ता है और नागार्जुन कोंडा एक ऐसा जगह है जो हड़प्पा सभ्यता के कोई अवशेष नहीं मिले थे। क्वेश्चन नंबर 117, निम्न में से किस चीनी बौद्ध भिक्षु द्वारा बौद्ध धर्म के पवित्र ग्रंथों का अनुवाद संस्कृत से चीनी भाषा में किया गया है? फाह्यान, हेनसांग, इत्सिंग या दोसों? क्वेश्चन नंबर 117 है, इसका राइट आंसर क्या होगा आप हमें कमेंट बॉक्स में भी दीजिए। तो ऑप्शन बी यानी हेनसांग इज राइट आंसर. चलते हैं क्वेश्चन 118 की तरफ। निम्नलिखित में से किस शासक ने सम्राट हर्षवर्धन को पराजित किया था? महेंद्र वर्मन ने, शशांक ने, नरसिंह वर्मन ने, पुलकेशिन द्वितीय ने। तो दोस्तों इसका राइट आंसर आप हमें कमेंट कीजिए। तो पुलकेशिन द्वितीय ने पराजित किया था। हिंदू मिथक शास्त्र में कितने पुराण हैं? 18, 20, 24 या 16? तो दोस्तों इसका right answer option A is right answer, यानी 18 मिथक शास्त्र में, हिंदू मिथक शास्त्र में 18 पुराण हैं।
बोधगया का प्रसिद्ध नगर किसके द्वारा बनवाया गया? देवपाल, धर्मपाल, अजातशत्रु या अशोक? तो दोस्तों इसका सही आंसर ऑप्शन सी यानी अजातशत्रु के द्वारा बनवाया गया था। क्वेश्चन नंबर 121, एक विशिष्ट शैली जो भारतीय बौद्ध धर्म तथा ग्रीक रोमन प्रभावों का मिश्रण है का नाम किस शहर के नाम पर पड़ा है? पेशावर, तक्षशिला, गंधार या पाटलिपुत्र? तो दोस्तों ऑप्शन सी यानी गंधार जो है इसका राइट आंसर है। क्वेश्चन नंबर 122, लगभग एक सौ पिचासी ईसा पूर्व पुष्यमित्र द्वारा स्थापित किया गया भारतीय शासक दल वंश कौन सा है जिसने मौर्य वंश का स्थान लिया था? Option A Gupta, option B Chalukya, option C Vakataka, option D Shunga. तो दोस्तों इसका राइट आंसर ऑप्शन डी यानी शुंग। चलते हैं क्वेश्चन 123 की तरफ। बिंबिसार के समय में मगध की राजधानी कौन सी थी? राजगृह, नालंदा, तक्षशिला या पाटलिपुत्र? तो दोस्तों इसका राइट आंसर ऑप्शन ए यानी राजगृह में थी। सिंधु घाटी सभ्यता का विशाल स्नानागार कहाँ पाया गया, पाया गया है? लोथल, हड़प्पा, कालीबंगा या मोहनजोदड़ो? इसका राइट आंसर है मोहनजोदड़ो में विशाल स्नानागार पाया गया था। क्वेश्चन नंबर 125 और इसका आंसर आपको देना है हमें, कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताएं हमें। अलेक्जेंडर ने भारतवर्ष पर आक्रमण कब किया था? 298 BC, 303 BC, 302 BC, 327 BC। इसका कमेंट में हम देना है आपको आंसर और हम अगली वीडियो में इसका आंसर बताएंगे ज़रूर। निम्न में से किस विदेशी यात्री ने भारतीयों को गर्म स्वभाव का परंतु ईमानदार कहा है? हेनसांग, मेगास्थनीज, फाहियान या निकिटिन? तो दोस्तों option A is right answer. और क्वेश्चन नंबर 127, सत्य की खोज में बुद्ध को किस स्थान पर पीपल के वृक्ष के नीचे ज्ञान प्राप्त हुआ? पावापुरी, कुशीनगर, बोधगया या राजगृह? तो दोस्तों इसका राइट आंसर ऑप्शन सी यानी बोधगया में उनको ज्ञान की प्राप्ति हुई थी।
दोस्तों एक बार फिर चैनल को सब्सक्राइब करें और वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें और कमेंट करें और लाइक ज़रूर करें और साथ ही बेल आइकन को भी प्रेस करें, जिससे कि हमारी आने वाली जो वीडियो हैं उनका नोटिफिकेशन आपको जल्द मिले। और आप चलते हैं क्वेश्चन अगला, किसके शासनकाल में ग्रामीण समुदाय को बहुत सारे अधिकार दिए गए थे? चोल, मुगल, ब्रिटिश या पालास? तो दोस्तों इसका राइट आंसर यानी चोल के समय पर। क्वेश्चन नंबर 129, हड़प्पन संस्कृति के मुद्राओं एवं पक्की मिट्टी की कलाकृतियों में निम्नलिखित किस पशु का चित्रण नहीं किया गया है? गाय, हाथी, गेंडा और बाघ। तो दोस्तों इसका सही जवाब है गाय। क्वेश्चन नंबर 130, शक काल पर आधारित राष्ट्रीय पंचांग किस वर्ष आरंभ हुआ? एडी 58, एडी 376, एडी 78 या एडी 606। तो दोस्तों इसका राइट आंसर है ऑप्शन सी यानी 78 is right answer. Udayagiri के पत्थर में कांटे गुफाएं किस राज्य में स्थित हैं? असम, छत्तीसगढ़, मध्य प्रदेश या उड़ीसा? तो दोस्तों इसका राइट आंसर है उड़ीसा। हड़प्पा सभ्यता के निम्न स्थानों में से असंगत को निकालिए। कालीबंगन, मोहनजोदड़ो, लोथल या सूतकोन सूरतोकतड़ा। दोस्तों आप इसको निकालें तो इसका सही उत्तर है ऑप्शन बी यानी मोहनजोदड़ो। गौतम बुद्ध का जन्म कहाँ हुआ था? सारनाथ, उरुविल्ला, लुम्बिनी, कुशीनगर। तो दोस्तों इसका सही जवाब है ऑप्शन सी यानी लुम्बिनी में हुआ था। मगध सिंहासन के लिए बिंबिसार का एक उत्तराधिकारी कौन बना? अशोक, महेंद्र या अजातशत्रु या समुद्रगुप्त। तो option C is right answer यानी अजातशत्रु बना था।
पुरातात्विक एवं अन्य उपलब्ध साक्ष्यों के आधार पर निम्न में से कौन एक हड़प्पा संस्कृति के अवसान के लिए उत्तरदायी नहीं माना गया जाता है? बाढ़, भूकंप, जलवायु परिवर्तन और आर्यों का आक्रमण। दोस्तों इसका आंसर आप हमें कमेंट कीजिए और हम भी देखते हैं आपने हड़प्पा संस्कृति को कितने अच्छे से पढ़ा है। हम आपके क्वेश्चन का इंतज़ार करेंगे आंसर का, और अगली वीडियो में हम इसका आंसर ज़रूर देंगे। क्वेश्चन नंबर 136, गुप्त काल के उत्तरार्ध में भारत पर आक्रमण करने वाले हूण कौन थे? मध्य एशिया की एक यायावर जनजाति, एक मंगोल जनजातियों का समूह या एक पारसी धर्मावलंबी जनजातियों का कबीला या इनमें से कोई नहीं। तो दोस्तों इसका सही आंसर है ऑप्शन ए, मध्य एशिया की एक यायावर जनजाति थी। क्वेश्चन नंबर 137, अमरी जो हड़प्पन सभ्यता का एक स्थल है किस प्रांत में स्थित है? Option A Sindh, option B Rajasthan, option C Gujarat, option D Balochistan. तो दोस्तों इसका राइट आंसर है ऑप्शन डी यानी बलूचिस्तान। क्वेश्चन नंबर 138, हड़प्पा संस्कृति में निम्न में से किसकी पूजा नहीं होती है, होती थी? एक श्रृंगी वृषभ, वृषभ, वृक्ष, विष्णु या मातृदेवी। तो दोस्तों इसका राइट आंसर है विष्णु। महात्मा बुद्ध का जन्म किस कुल में हुआ था? शाक्य, मल्ल या कुंड या यात्रक। तो दोस्तों इसका सही आंसर है शाक्य परिवार में हुआ था। क्वेश्चन नंबर 140, भारतीय प्राचीन साहित्य में मलेच्छ शब्द का इस्तेमाल निम्नलिखित में से किसके लिए किया जाता था? दासों के लिए, विदेशियों के लिए, विजित अनार्यों के लिए या अविजित अनार्यों के लिए। तो दोस्तों इसका उद्देश्य, इसका सॉरी इसका उल्लेख जो है मलेच्छ शब्द का प्रयोग विदेशियों के लिए किया जाता था। महात्मा बुद्ध निम्न में से क्या नहीं मानते थे? अहिंसा, ईश्वर की सत्यता, अस्तेय या अपरिग्रह। तो दोस्तों ईश्वर की सत्यता को नहीं वो मानते थे। 326 ईसा पूर्व उत्तर पश्चिम भारत में सिकंदर का आक्रमण इनमें से किसके काल में हुआ? अजातशत्रु, नंद, चंद्रगुप्त मौर्य, शिशुनाग। तो दोस्तों इसका सही आंसर है ऑप्शन बी यानी नंद।
326 ईसा पूर्व भारत पर किसके नेतृत्व में विदेशी आक्रमण हुआ? डेरियस प्रथम, साइरस या सेल्यूकस? ये सेल्फुकस नहीं है, सेल्यूकस है। ऑप्शन डी अलेक्जेंडर। दोस्तों इसका तो आपको आंसर मिल ही गया होगा, डेरियस प्रथम। 143 क्वेश्चन इसका आंसर है आपका डेरियस प्रथम। 144 कुषाण वंश का सबसे प्रसिद्ध शासक निम्नलिखित में से कौन था? कनिष्क, तोरमान, कडफिसस या हुविष्क? तो दोस्तों इसका राइट आंसर है कनिष्क, सबसे ज़्यादा फेमस था। क्वेश्चन नंबर 145, सबसे पहले व्यापारिक संघ की स्थापना किस काल में हुई? महाजनपद काल में, मौर्य काल में, गुप्त काल में या उत्तर गुप्त काल में? तो दोस्तों इसका राइट आंसर है ऑप्शन ए, यानी महाजनपद काल में व्यापारिक संघ की स्थापना हुई थी। क्वेश्चन नंबर 146, पांड्य वंश की राज राजधानी किस स्थान पर अवस्थित हुआ करती थी? वातापी, मदुरई या कोची या वारंगल? तो दोस्तों option B is right answer, यानी मदुरई हुआ करती थी। एक क्वेश्चन नंबर 147, महावीर किस राजघराने में पैदा हुए थे? यानी महावीर स्वामी की बात हो रही है। शाक्य, सातवाहन, लिच्छवी या क्षत्रिय? तो दोस्तों इसका सही जवाब है ऑप्शन डी, यानी क्षत्रिय में हुए, राजघराने में पैदा हुए थे। सातवाहनों के अधिकतर सिक्के किस धातु के मिले हैं? सोना, चांदी, तांबा या सीसा? तो दोस्तों इसका option D is right answer. और मैं आपको बता दूं कि सबसे पहले इसी काल में सोने के सिक्कों का भी प्रचलन हुआ था। क्वेश्चन नंबर 149, वराहमिहिर का बृहद संहिता ग्रंथ आधारित है शासन कला पर, आयुर्वेद या अर्थशास्त्र या खगोल विज्ञान? तो आपको पता होना चाहिए वराहमिहिर एक खगोल शास्त्री थे, तो इसका मतलब option D is right answer, खगोल विज्ञान। इस वीडियो का अंतिम क्वेश्चन, और दोस्तों चैनल को सब्सक्राइब करें, लाइक करें, ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें और साथ ही बेल आइकन को प्रेस करें, जिससे कि आने वाली वीडियो की नोटिफिकेशन आपको जल्द से जल्द मिले। चट्टानों को काटकर बनाए गए एलिफेंटा के प्रसिद्ध मंदिर किसने बनवाए थे? काफ़ी वेरी वेरी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, बी बी आई पी है, बी बी आई.
वेरी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है एग्जाम, ठीक है। तो दोस्तों चालुक्यों ने, चोलों ने, पल्लवों ने या राष्ट्रकूटों ने? तो option D is right answer, यानी आपका राष्ट्रकूटों ने बनवाया था। Thank you दोस्तों, मिलते हैं अगली वीडियो में, अगले फिर अगली बार फिर उपस्थित होंगे 50 क्वेश्चनों की सीरीज। और ये सीरीज हमारी चल रही है लगातार, जिसमें 4600 क्वेश्चन के आसपास होंगे। और आप हमारे साथ तैयारी करें और डेली आप अपने 50 क्वेश्चनों को लगाकर हमें कमेंट में बताएं कि आपके क्वेश्चन कितने ठीक हुए थे। धन्यवाद।